इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी इसोजोलेल कैपसूल एसार डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाली दवा है जिसकी मदद से सीने में जलन पेट में दर्ध व जलन जैसे लक्षनों को ठीक करके गेस्ट्रॉसोफेगल यानि की एसिड रिफ्लक्स और पैप्टिकल्स डिजीज का इलाज किया जाता है यह बेचैनी को रोकने के लिए पेट में एसिड को बनने से रोकता है इसोजोलेल कैपसूल एसार को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार बिना भूजन के लिय जाता है दोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामाने साइड इफेक्ट डायरिया यानि की दस्थ मिचली आना उल्ट पेट में दर्ध, पेट फूलना यानि की कैस बनना कब्ज और सिर्ध दर्ध हैं इनमें से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इसको फाइबर से भरपूर भोजन खाना चाहिए और हाइडरेटेड रहना चाहिए इससे नींद आना भी हो सकता है इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है तब तक ड्राइविंग तथा मानसिक एकागरता की सालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है इस दवा को लेने से पहले अगर आप गरभवती हैं गरभवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए अगर आपको लिवर या चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद